सीरियन अनुपमा के आज के एपिसोड में देखने को मिलेगा कि अनुपमा कपाडिया हाउस के लिए रवाना हो गई है और अनुपमा का बेसबरी से इंतजार कर रहा है कपाडिया हाउस में पाखी और अधिक आते हैं और अनुपमा कहां है बाखी अनुज से कहती है कि मम्मी वस आती ही होंगी, हम लोग पहले आ गए ताकि मम्मी का इस घर में भी स्वागत कर सके। इसके बाद शाह परिवान में सभी लोग टेंस है कि कहीं माया कपाडिया हाउस में अनुपमा के फेर्विल को खराब ना कर दे। बनराज समर से कहता है कि तुम कपाडिया हाउस चले जाओ, नई तो मैं और समर कपाडिया हाउस चले जाते हैं, तब डिम्पी कहती है कि वहां पर अनुझ है मम्मी का ध्यान रखने के लिए और माया कुछ भी नहीं करेगी। बनराज कहता है कि मुझे पता है कि अनोज वहाँ पर है अनुपमा का ध्यान रखने के लिए लेकिन मुझे माया पर एक परसेंट भी भरोसा नहीं इसके बाद पाकी केचन में काम कर रही होती है और अधिक पानी के बॉटल रेने केचन में आता है तब पाकी अधिक को ठैंक्स कहती है कि शाह हाउस में फेरवल पार्टी के समय वो उसके साथ रहा और किसी को इस बात की भनक नहीं लगी कि उन दोनों में ठीक कुछ नहीं है वो कहती है कि मम्मी भी आने वाली है यहां कपाडिया हाउस में भी हम दोनों साथ में नॉर्मल ही लगेंगे मम्मी के सामने लेकिन अधिक उसको मना कर देता है कि मुझे अकाउंट्स का कुछ काम है मैं अपने रूम में रहूंगा और पार्टी में शामिल नहीं होंगा पाकी अधिक से कहती है कि मैं तुम्हारे काम में हेल्प कर लूँगी तुम पार्टी में शामिल होना तब ये अधिक एकदम से भड़क जाता है और पाकी का हाथ मोड देता है और कहता है कि तुम्हारे कहने का क्या मतलब है तुम अकाउंट्स चेक करोगी, हमारे यमन में क्या कोई चोर है अधिक का ये रूप देखकर पाकी बहुत ही हैरान हो जाती है और रोने लगती है अधिक ने पाकी को फिजिकली अब्यूस किया है और पाकी यह सह नहीं पाती और बहुत घबरा जाती है अधिक ने जिस तरीके से पाकी का हाथ मोडा होता है वो बर्खा देख लेती है और बर्खा अधिक को कमरे में जाकर डाटती है कि तुम ऐसा बिलकुल भी नहीं कर सकते थे और कहता है कि इसे सम्हाल कर रखना अंकुश उस फाइल को सम्हाल कर रखता है और माया उस फाइल को देख लेती है और उस फाइल में माया को एक पेपर मिलता है तबी अनुपमा काड़ी हाउस में एंट्री करती है अनुपमा को देखकर काफी खुश हो जाता है और साथ ही साथ छोटी अनुपमा भी भागते हुए अनुपमा के पास आती है और उसे गले लगा लेती है अनुपमा छोटी अनुपमा को फिर से अपने करीब देखकर बहु इमोशनल हो जाती है क्योंकि अधिक ने उसे पहली बार physically hurt किया होता है और अनुपमा अपनी मा के आगे अपने emotions को रोक नहीं पाती और वो उसे गले लग कर रोने लगती है हर कोई पाकी से पूछता है कि आखिर पाकी को ऐसा क्या हुआ है कि वो इत्की तेज रो रही है इसक जाती है और उसे पता चलता है कि उसकी मा और भाई को अनुझ ने इन्वाइट किया है इसके बाद अनुझ अनुपमा की आरती करता है और तभी माया आरती की ठाली को फेक देती है माया अनुझ के सामने एक पेपर लाती है और उससे सवाल करती है कि आखिर कार ये क्या है तुम मेरे आगे इतने टाइम से ड्रामा कर रहे थे, क्या तुम भी अनुपमा के साथ यूएस जा रहे हो, तो फिर ये ड्रामा किस बात का, और माया का पागलपन शुरू हो जाता है, माया अनुपमा को बहुत ही खरी-खोटी सुनाती है, और साथ ही साथ सबसे कहती है कि जट झा झाही टीया हो जाता है, और साथ खोटी सक्या हाती है, यो